हरे कृष्णा। भगवद गीता अध्ययन माला कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवद गीता केवल किसी एक धर्म समुदाय के लिए नहीं, अपितु समस्त मानव जाति को लाभान्वित करने वाला शास्त्र है। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण द्वारा उनके शिष्य एवं प्रिय मित्र अर्जुन को दिए गए इस ज्ञान से उनके सभी संशय दूर हुए, उसी प्रकार हम भी भगवद गीता का अध्ययन करके एवं उसकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतार कर अपना जीवन सफल बना सकते हैं। आइए श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के साथ अध्ययन करें भगवद गीता का। हमारे प्रवक्ता श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी ने पुणे विश्वविद्यालय के सिंहगढ़ कॉलेज से सन 2005 में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की एवं जानी मानी सॉफ्टवेयर कंपनीज जैसे ओरेकल व टाइटन टेक्नोलॉजीज़ में भी वे कार्य कर चुके हैं। वर्तमान में प्रभु जी भारतवर्ष के अनेक बड़े राज्यों में भगवद गीता का प्रचार कर रहे हैं एवं युवाओं हेतु सेमिनार भी लेते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं भगवद गीता अध्ययन माला श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आपका स्वागत है आज के भगवद गीता अध्ययन माला श्रृंखला में। आज हम पढ़ रहे हैं अध्याय पहला, श्लोक 32 से 35। ये चार श्लोकों का जो सम्मिश्रण है ये साथ में है, क्योंकि इसमें एक ही भाव प्रकट होता है, तो हम लोग साथ में ये चारों श्लोक करेंगे आज।
किं नो राज्येन गोविंद किं भोगैर्जीवितेन वा, येषामर्थे कांक्षितं नो राज्यं भोगा सुखानि च। त इमेव स्थिता युद्धे प्राणांस्त्यक्त्वा धनानि च, आचार्या पितरः पुत्रास्तथैव च पितामहा, मातुला श्वशुरा पौत्रा शाला संबन्धिनस्तथा, एतान् हन्तुमिच्छामि घ्नतोऽपि मधुसूदन। अपि त्रैलोक्यराजस्य हेतो किं नु मही कृते, निहत्य धातराष्ट्रान्न का प्रीति स्यात् जनार्दन। हे गोविंद, हमें राज्य, सुख अथवा इस जीवन से क्या लाभ, क्योंकि जिन सारे लोगों के लिए हम उन्हें चाहते हैं वे ही इस युद्ध भूमि में खड़े हैं। हे मधुसूदन, जब गुरुजन, पितृगण, पुत्रगण, पितामह, मामा, ससुर, पौत्रगण, साले तथा अन्य सारे संबंधी अपना अपना धन एवं प्राण देने के लिए तत्पर हैं और मेरे समक्ष खड़े हैं, तो फिर मैं इन सब को क्यों मारना चाहूंगा, भले ही वे मुझे क्यों न मार डालें। हे जीवों के पालक, मैं इन सबों से लड़ने को तैयार नहीं, भले ही बदले में मुझे तीनों लोक क्यों न मिलते हों। इस पृथ्वी की तो बात ही छोड़ दो, भला धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारकर हमें कौन सी प्रसन्नता मिलेगी। हरे कृष्णा। तो यह जो श्लोक है, चार श्लोक हैं, इसमें अर्जुन अपने भाव को प्रकट कर रहे हैं। वही जो दुर्बल भाव था, हृदय में दुर्बलता आ चुकी थी, अब उस दुर्बलता के वजह से हताशा भी आ चुकी थी। अब उनको यह प्रतीत होने लगा कि अब निकल ही जाना चाहिए, यहाँ रुकना भी गलत है, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने एक शब्द का इस्तेमाल किया है कृष्ण को संबोधित करते हुए। उन्होंने कहा है गोविंद। गोविंद का अर्थ हमने पहले ही बताया था। गोविंद का अर्थ है कि गाय को प्रसन्न करना और जो इंद्रियों को प्रसन्न करते हैं वो। तो भगवान जो है भक्तों के इंद्रियों को आनंद जरूर देते हैं, लेकिन उतना ही देते हैं जितना जरूरी है उनके आध्यात्मिक प्रगति के लिए। तो यहाँ पे अर्जुन गोविंद कह के ये प्रतीत कर रहे हैं कि हे प्रभु, ऐसा करिए कि मैं इनकी हत्या करूं, इससे अच्छा आप इनकी हत्या कर दीजिए, लेकिन मैं नहीं करूंगा, क्योंकि मैं इन इन भाइयों का हत्या करके इनके रक्तपात पे पांव रख के, इनके रक्त पे पांव रखते हुए मैं उस आसन पे बैठूंगा तो वो आसन भी मलिन हो जाएगा और मैं भी सुख नहीं पा पाऊंगा। क्या बोलूंगा, क्योंकि आदमी कुछ करता भी है तो दिखाने के लिए करता है। इस संसार में है क्या नाम है, आपके पास बहुत पैसा है तो आप चाहते हैं कि मेरा नाम सबसे धनी लोगों में पहला है, जो सबसे धनी नाम है उन पहले पांच नाम में मेरा नाम आए। नाम लोग नाम और प्रतिष्ठा के लिए करने लगते हैं। पहले पहले तो लोग इंद्रिय तृप्ति के लिए करते हैं, कोई काम भोग हो या कोई धन अर्जन करने का लोभ हो, तो ये सब लोग पहले पहले उसके लिए करते। जब मिलने लगता है तब वो अपने नाम और प्रतिष्ठा की सोचते हैं। पूजा लाभ प्रतिष्ठा शुक्र रविष्ठा, ये चीज तो दुख देता है, लेकिन उसको ये समझता नहीं, तो अज्ञान में वो यही सोचता है कि चलो जितना मिलेगा उतना मेरा नाम बढ़ते जाएगा, जान, क्योंकि नाम बढ़ेगा तो सम्मान मिलेगा। तो नाम बढ़ा के वो दिखा दिखाते हैं अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को, अपने सगे संबंधों को। लेकिन जब आप इन्हीं की हत्या कर दोगे तो दिखाओगे किसको? कभी कभी नौकर जो होते हैं, ये घर में बड़े बड़े मालिक अपना नौकर रखते हैं, तो नौकर को बोलते बोलते हैं तुम मेरे बेटे जैसे हो, तुम मेरे भाई जैसे हो, लेकिन उसको नौकर का ही काम करवाते हैं। उसको उतना ही प्रेम देते हैं जिससे वो काम करते रहे। अधिक प्रेम दे देंगे, असली बेटे का प्रेम देने लगेंगे तो वो प्रॉपर्टी में अधिकार मांग लेगा। तो इसलिए एक ऐसा संबंध बना के रखना होता है कि आपका काम भी हो रहा है और थोड़ा बहुत आपका प्रति जो आपके हृदय में जो सहानुभूति है वो भी उसको जगह मिल रहा है। लेकिन ये जो भाव है ये दिखाने का कि देखो मैं तुम्हारे लिए बहुत प्रेम करता हूँ, तो ये एक सम्मान पाने की आशा से होता है कि मुझे सम्मान मिले, इसको ये ना लगे कि मैं बहुत दुष्ट आदमी हूँ, ये भले मेरी सेवा कर रहे पर इसे हमेशा ये लगे कि मैं बहुत अच्छा आदमी हूँ, एक बहुत अच्छा व्यक्ति हूँ, सम्माननीय हूँ। अगर सच में प्रेम था तो तो उसे प्रॉपर्टी दे देता। ऐसे कुछ मालिक हैं जो अपने नौकर को जाते जाते प्रॉपर्टी भी देके जाते हैं। लेकिन सम्मान के हेतु जब आप कोई दान देते हैं, सम्मान के हेतु जब आप कोई कार्य करते हैं, तो उसमें एक महक सी आती है, वो एक ऐसा भाव बन जाता है कि वो सुख नहीं दे पाता आपको, पूरा सुख और चैन नहीं दे पाता। तो यहाँ इसलिए गोविंद शब्द का इस्तेमाल करके वो कह रहे हैं कि अब इनको जो खुद, ये खुद सारे कौरव और उनके पक्ष से आए हुए लोग अपनी जान की परवाह तक नहीं कर रहे, क्योंकि उनको मालूम है इसमें ऐसा तो नहीं होगा कि वही मारेंगे, हमारी तरफ से जब शस्त्र चलेगा तो ये भी मरने के लिए तैयार हैं। इसका मतलब इनके भी, इनमें भी बहुत ज्यादा त्याग भावना है। तो ऐसा करते हैं, अगर यहाँ इतना खून खराबा होगा और इतने लोग मरेंगे, इससे अच्छा है कि मैं इनको दे दूं और निकल जाऊं। तो हे गोविंद, हे प्रभु, आप मेरे इंद्रियों को समझते ही हैं, आप तो सभी इंद्रियों के मालिक हैं, तो कृपया करके मेरे मन को भी आनंद दे दीजिए, या तो आप ही हत्या कर दीजिए या मुझे जाने का परमिशन दे दीजिए। इसलिए अंत में एक शब्द आता है अंतिम में, निहत्य धार्तराष्ट्र का प्रीति सा जनार्दन।
ये जनार्दन शब्द का भी इस्तेमाल यहाँ भगवान के लिए किया गया है। भगवान भी अर्जुन को बोलते हैं, कभी पार्थ बोलते हैं, कौंतेय बोलते हैं, भरतवर्ष भरत बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे जनार्दन ये शब्द अभी अर्जुन भी यही कर रहे हैं। कृष्ण को संबोधित करते हुए ऋषिकेश बोल रहे हैं, कभी माधव बोल रहे हैं, कभी गोविंद बोल रहे हैं। इधर और एक शब्द आ रहा है जनार्दन। तो जन अर्दन, अर्दन मतलब तकलीफ देना, तो आप जन को आप ही तकलीफ दीजिए। और जन आर्दन, आर्दन मतलब उनका, उनको आनंद देना, उनकी सेवा करना, तो आप जन को आनंद देने वाले हो। तो दोनों भाव से यही कह रहे हैं कि या तो आप ही आनंद दे दो, इनको जिता दो, तो ये जीत गए तो खुश हो जाएंगे, और वरना ऐसा करिए आप ही इनकी हत्या कर दीजिए। लेकिन अर्जुन त्रिकालदर्शी नहीं होने के कारण, माया के प्रभाव में ऐसे वाक्य बोलने के कारण ये नहीं जानता था कि भगवान इस रचना को पहले ही रच चुके थे कि यहाँ आने वाला एक भी व्यक्ति वापस नहीं जाएगा, क्योंकि भगवान धर्म की स्थापना के लिए ही प्रकट होते हैं। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। कि जब जब धर्म की ग्लानि होती है तो भगवान प्रकट हो जाते हैं, और प्रकट होके परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। भगवान कहते हैं फिर धर्म की स्थापना करने के लिए मैं अभी एक बार नहीं तो बार बार आता हूँ, क्योंकि ये धर्म, धर्म का, का ये पृथ्वी बना ही इसलिए, ये भूलोक, ये संसार, ये चौदह भुवन, ये ब्रह्मांड बना ही इसलिए कि हम सुधर जाएं, और सुधरने का मार्ग केवल धर्म है। बहुत पैसा कमा लेंगे, बहुत धन अर्जित कर लेंगे, तो केवल मन में एक, एक आंकड़ा होगा कि मेरे उस अकाउंट में पांच करोड़ हैं, ये आंकड़ा होगा। जो दो चौ, दो चौवन्नी कमाता है, दो रुपये कमाता है, वो भी उसको गिनते रहता है कि आज कितना, भिखारी भी गिनता है कि एक दो तीन, उसके मन में भी आंकड़ा का संकलन होता है कि हाँ आज हम पच्चीस रुपया कमाए, तो अब दस रुपया का खाना खाएंगे, अब पंद्रह रुपये कल के लिए रखेंगे। तो ये आंकड़ा का गणित है, इसमें असली में तो कोई धन है नहीं। असली धन है वो लोग कमाना नहीं चाहते। असली धन जो है, जो आध्यात्मिक सुख है, वो कोई कमाना नहीं चाहता। लोग गणित में जो सुख है उसमें रहना चाहते कि मेरे पास इतना है, इतना है, इतना है। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि प्रभु आप एक काम करिए, आप इन लोग की हत्या कर दीजिए, अब मुझे खाली कर दीजिए, मुझे जो है अब आप छोड़ दीजिए, मैं नहीं कर पाऊंगा ये सब। तो ये जानना बहुत जरूरी है कि भगवान सब कर तो चुके हैं पहले से रचना, और वो बीच में केवल अर्जुन को निमित्त बनाना चाहते हैं।
और अर्जुन ये नहीं जानते थे कि मैं केवल निमित्त हूं। वो नहीं कितने बार बोल चुके थे अर्जुन को। तो अभी जैसे गीता में आप आगे हम, हम लोग अभी चलेंगे इस प्रवास में, आप देखेंगे कई बार अर्जुन बोलते हैं कि अब हम ना ना तो ऐसा है, इस कारण मैं युद्ध नहीं करूंगा। फिर भगवान बोलते हैं, समझाते हैं एक तत्व, फिर बोलते हैं उत्तिष्ठ जागृत, हाँ विगत ज्वाला, चलो उठो निकलो और लड़ाई करो लड़ाई करो लड़ाई करो। सारा ज्ञान देते हैं, लेकिन अर्जुन हर बार में कोई कारण बना के बोलता है ना ना देखिए ये सवाल है तो इसलिए मैं नहीं लड़ूंगा। अंत में जब पूरा ब्रह्म ज्ञान दे देते हैं, पूरा साक्षात्कार ज्ञान दे देते हैं और कहते हैं वो मैं ही हूं और काल के रूप में मैंने इन सबकी हत्या कर ही दी है। अब या तो तुम्हें एक ही मौका है, या तो तुम मेरा निमित्त बनो वरना तुम हट जाओ, वो तो ऐसे ही होने वाला है, युद्ध तो होना ही अनिवार्य है। क्योंकि तुम भाग के भी जाओगे तो दुर्योधन तुम्हारे द्रौपदी को पकड़ लेगा, फिर तुम युद्ध करने ऐसे भी आओगे, तो युद्ध तो निश्चित है। तो कभी कभी चेस में होता है, लोग चेकमेट हो जाते हैं, अभी यहाँ हिलोगे तो भी फंसोगे, यहाँ हिलोगे तो भी फंसोगे, तो उसका कोई ऑप्शन ही नहीं है, वो तो खेल छोड़ के जाना ही पड़ता है। तो दुर्योधन भी एक ऐसे चक्रव्यूह में आके फंस गया, अपने ही अहंकार के कारण, अपने लोभ के कारण। लोभो अपहत चेतसः, इन्हीं अध्याय में आगे आएगा। लोभ के, लोभ में आने के बाद आदमी की चेतना जो है हर जाती है, वो चेतना उसकी अच्छे कामों में नहीं लग पाती, वो स्वार्थिक तो विचार करने लगता है और वो और धंसने लगता है। जैसे दलदल होता है ना, तो उसमें आदमी पांव रखता है तो और धंसने लगता है। वैसे दुर्योधन अपने इस भगवान के जो रचे हुए चक्रव्यूह में फंसने लगे थे। और यहाँ तात्पर्य में हमारे स्वामी प्रभुपाद जी एक बहुत अच्छा चीज बताते हैं, बहुत अच्छा व्याख्यान करते हैं। वो कहते हैं कि भक्त अगर किसी अपराधी को माफ भी कर दे, क्योंकि भक्त एक करुणा हृदय रखता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए दुर्योधन ने क्या अन्याय क्या क्या नहीं किया था हाँ, पांडवों के साथ, जबकि पांडवों ने हमेशा उनको सहानुभूति ही दिया, अपना भाई समझा, लेकिन उसने अपने भाई का कर्तव्य नहीं किया। उन्होंने ऐसे दुष्ट काम किए जो दुश्मन भी किसी के साथ ना करे, वो अपने इनके भाई ने किया। और कहते हैं ना, दुश्मन ना करे दोस्त ने वो काम किया है, वो ऐसा इन्होंने जिंदगी भर का गम इनाम दे दिया पांडवों को, हाँ उनके पत्नी को हाथ लगा के। तो और द्रौपदी उस चीज को भूली नहीं, अंदर में उनके वो ज्वालाग्नि थी हृदय में। तो यहाँ पे इतना होने के बावजूद भी अर्जुन माफ करने को तैयार थे, परंतु प्रभुपाद जी समझाते हैं कि भक्त अगर खुद भी माफ कर दे लेकिन भगवान माफ नहीं करते। इसलिए हमारे वैष्णव में पहला एक दस नाम अपराध माने जाते हैं कि भगवान के नाम जप में होने वाले दस नाम अपराध माने जाते हैं। उनमें से सबसे पहला, यह नाम अपराध पद्म पुराण में आते हैं, सबसे पहला नाम अपराध माना गया है उन वैष्णवों की निंदा करना जो भगवत कार्य में या उनके नाम के प्रचार में या उनके गुणगान के प्रचार में लगे हुए हैं, उनका अपमान या उनकी निंदा करना।
तो यहाँ पे अर्जुन जो हैं भगवान का कार्य कर रहे हैं और पांडव जो हैं वो धर्म की स्थापना के लिए मदद कर रहे हैं। और द्रौपदी जो स्वयं अग्नि से प्रकट हुई थी, देवताओं का वरदान थी, जो धर्म के लिए सदैव सज्ज थी, उस धर्म के प्रतीक को जब उसके वस्त्र को हाथ लगा दिया दुर्योधन ने, तो इससे बड़ा अधर्मी और कोई नहीं हो सकता। तो तो स्वयं भगवान पूरा जब आए वस्त्र हरण हुआ तो द्रौपदी को पूरा संरक्षण दिया भगवान ने। लेकिन समस्या ये है कि भगवान उस चीज को नहीं भूले, भले ही बद्ध जीव भूल जाए, क्योंकि बद्ध जीव का जो बुद्धि है या ज्ञान है वो थोड़ी देर के लिए रहता है, फिर भूल जाता है, मेमोरी शॉर्ट टर्म रहता है। लेकिन भगवान नहीं भूलते। भगवान बोल रहे, भगवान फिर यहाँ पे वो छोड़ेंगे नहीं दुर्योधन को, चाहे अर्जुन युद्ध करे ना करे। एक कथा आती है दुर्वासा मुनि की अम्बरीश महाराज के साथ, भागवत में ये दर्शन आता है कि एक अम्बरीश महाराज जो राजा थे, तो राजा व्रत किए थे और उपवास रखे थे। और ऐसा होता है कि राजा लोग भी उपवास करते हैं जन कल्याण के लिए, उनके प्रजा के कल्याण के लिए, उनके प्रजा का जो है आध्यात्मिक उन्नति हो और वो लोग भगवान के चरणों में अपना जीवन समर्पण कर पाएं इस भाव से, और भगवान प्रसन्न हो पाए इनकी सेवा से, इसलिए राजा भी व्रत रखा करते थे। कई भक्त वैष्णव कार्तिक में अपना व्रत रखते हैं, कोई एक बार खाता है, कोई मिठाई नहीं खाता है, तो कोई पच्चीस माला नाम जप करता है, तो कोई ग्रंथ पढ़ता है, तो कोई ऐसे अनेक वचन है, तो कोई सिर्फ फल खाता है। इससे भगवान के कार्य में ज़्यादा समय देने का मौका मिलता है। तो अम्बरीश महाराज राजा थे, उन्होंने भी व्रत रखा था। और व्रत रखने के बाद जब पारण का समय आया, सुबह सुबह पारण का समय आया, तो उन्होंने सुबह जब पारण तो, तो थोड़ा सा खाना होता है, क्योंकि एकादशी के बाद द्वादशी आता है, तो थोड़ा सा अन्न ग्रहण करने से जो है एकादशी समाप्त हो जाता है और द्वादशी चालू हो जाती है। तो वैसे इन्होंने जो उपवास रखा था, तो उस उपवास में अंत में थोड़ा सा खाना था। लेकिन देखिए भगवान भक्तों की भी कैसे परीक्षा लेते हैं, कठिन से कठिन। वहां पहुंच गए दुर्वासा मुनि। तो दुर्वासा मुनि जो हैं वो अति दयालु हैं तो अति क्रोधी भी हैं। क्षण में एकदम दया कर देंगे और क्षण में एकदम क्रोध कर देंगे। अगर खुश हो गए तो आशीर्वाद दे देंगे, और गुस्सा हो गए तो वो आपको भस्म करने का भी जो है वो ताकत रखते हैं। तो दुर्वासा मुनि आए अम्बरीश महाराज के राज्य में, उसी समय जब उनका पारण का समय आ रहा था।
तो दुर्वासा मुनि आए, तो दुर्वासा मुनि आए तो राजा बहुत खुश हो गए। अम्बरीश महाराज हाथ जोड़े और बोले कि हम धन्य हैं कि आज इस ऐसे शुभ अवसर पे आप आए हैं, तो आप कृपया करके विश्राम ये करिए, तैयार हो जाइए और फिर आ, आ, हम आप आपके भोजन का भी प्रबंध किया जाएगा। दुर्वासा मुनि गए। तब तक ब्राह्मणों ने बोला राजा से कि राजा आपका जो समय है ये चला जाएगा, तो जो आपने लोगों के कल्याण के लिए कार्य किया है वो क्षीण हो जाएगा। तो बोले लेकिन कैसे करूं, क्योंकि अभी दुर्वासा मुनि आए हैं, जब तक ये प्रसाद नहीं पा लेते तो मैं कैसे कुछ ग्रहण कर सकता हूँ। तो उन्होंने बोला ठीक है, आप ग्रहण मत करिए, केवल कुछ दो बूंद पानी पी लीजिए, उससे ये हो जाएगा कि जो व्रत है वो भी टूट जाएगा और दुर्वासा मुनि के समक्ष आपने कुछ खाया तो है ही नहीं, तो कोई समस्या नहीं होगा। तो अम्बरीश महाराज ने ब्राह्मणों की और अपने मंत्रियों की सलाह को स्वीकारा, तो उन्होंने दो बूंद थोड़ा पानी ग्रहण कर लिया और उतने में दुर्वासा मुनि को पता चल गया। दुर्वासा मुनि अत्यंत क्रोधित हो गए, भागते हुए आए, बोले तुमने क्या किया, ये क्या है, क्या तुम्हें मेरा कोई सम्मान नहीं है कि यहाँ संत आए हुए हैं तो ऐसे तुमको नहीं करना चाहिए। रुको, बोले मैं अभी तुमको नष्ट कर देता हूँ। गुस्से में उन्होंने अपने जटा से एक केश निकाला और जमीन पे फेंक दिया। धूम करके जो है एक असुर प्रकट हो गया जो अम्बरीश को मारने के लिए निकला। लेकिन वहां अम्बरीश के संरक्षण के लिए, हाँ, मारे कृष्ण राखे के, राखे कृष्ण मारे के, जिसको कृष्ण रक्षण करते हैं उसको कोई नहीं मार सकता। वहां पे सुदर्शन चक्र जो है वो प्रकट हो गए। उन्होंने उस असुर को तो खत्म कर ही दिया, लेकिन आगे जा जा के वो दुर्वासा के पीछे लग गया। तो दुर्वासा मुनि भी देखने लगे कि अरे ये क्या है कि ये तो मुझे ही कर, तो भागने लगे भागने लगे भागने लगे। देवताओं के पास गए, देवता बोले ये तो सुदर्शन है, हम नहीं कुछ कर सकते। शिव जी के पास गए, बोले ना नहीं तो सुदर्शन है, हम बीच में नहीं आएंगे। आगे गए गए गए, वैकुंठ तक चले गए। दुर्वासा मुनि वैकुंठ तक गए, विष्णु का दर्शन भी किए और फिर जब दर्शन किए तो बोले कि अरे ये सुदर्शन चक्र है। बोले अगर कोई मेरे मेरे भक्तों का अपराध करता है तो उसको मैं क्षमा नहीं करता, लेकिन अगर वो वैष्णव तुमको क्षमा कर दे तुम्हारे माफी मांगने के बाद, तो मैं तुम्हें क्षमा जरूर कर दूंगा। तो दुर्वासा मुनि भागे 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 और वापिस भाग भाग के आए अम्बरीश महाराज के चरणों में। बोले कृपा करके मुझे माफ कर दो, मैं इस महानता को नहीं समझ पाया। तो अम्बरीश बोले ना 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 ना, मेरे मन में तो ऐसा कोई भाव भी नहीं था, आपने कोई अपराध भी नहीं किया। उन्होंने आलिंगन किया, तब सुदर्शन चक्र ने जो है पीछा छोड़ा।
तो ये जानना बहुत जरूरी है कि भगवान अपने भक्तों के रक्षण के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। साधूनाम हृदयम मह्यम, कि भगवान साधु के हृदय में रहते हैं, क्योंकि साधु भी भगवान के हृदय में रहते हैं और साधु भगवान साधु के हृदय में रहते हैं। ये बहुत बड़ा साइंस है कि भगवान बड़े चोर हैं कि भक्त बड़े चोर हैं। लोग कहते हैं भगवान बहुत बड़े चोर हैं। भगवान बहुत बड़े चोर जरूर हैं, क्योंकि वो सबका चित्त हर लेते हैं। वो ऐसे बाल लीला करते हैं, ऐसे ग्वाल लीला करते हैं कि सबका दिल चुरा लेते हैं, हृदय चुरा लेते हैं। लेकिन भक्त जो है वो भगवान को प्रसन्न करके अपने हृदय में चुरा के रख लेते हैं। तो भगवान अपराध कतई सहन नहीं करते, वैष्णव की निंदा को भगवान सहन नहीं करते। हमारे स्वामी प्रभुपाद जब जुहू में मंदिर बना रहे थे मुंबई बम्बई में, तो मुंबई में तभी जमीन था वो बहुत दूर था, समुद्र किनारे में था। आज तो वहाँ बहुत बड़ा टाउन है, सारे फिल्म स्टार वाले लोग वहाँ रहते हैं, लेकिन एक ज़माना था जब वहाँ पे कुछ नहीं था। तो प्रभुपाद जी जाते जाते भगवान को प्रार्थना किए कि मैं प्रचार में जब अग्रसर होऊंगा, आगे बढ़ूंगा, तो यहाँ आके आपके लिए मैं ज़रूर एक मंदिर बनाऊंगा। तो भगवान ने राधा रास बिहारी जी का जो विग्रह है वो स्वयं प्रभुपाद जी ने वहाँ पे स्थापित किया। तो जब वो ज़मीन लिया तो एक व्यक्ति था, वो बड़ा दुष्ट था। उसने ज़मीन तो दे दिया, लेकिन कागज़ पत्थर के काज ऐसे काम ऐसे किए कि वो बाद में सभी फॉरेनर भक्तों को भी, जो बेचारे इतने दूर से आए थे और प्रभुपाद जी को मदद कर रहे थे प्रचार में, उनको बाल से खींच के, औरतों को बाल से खींच के फेंक रहा था और आदमियों को दो थप्पड़ मार के भगा रहा था और ज़मीन वापस हड़प रहा था। आ इतना ही नहीं, वो बुलडोजर लेके मूर्ति तोड़ने तक भी आ गया। तब प्रभुपाद जी ने क्षण भर के लिए विचार किया और प्रभुपाद जी ने तभी के कुछ हिंदू जो नेता थे, बाला साहेब ठाकरे जैसे लोग, उन्होंने मदद किया। तो इसमें बाला साहेब ठाकरे का बहुत बड़ा हाथ था कि उन्होंने मदद किया और उन्होंने बोला विष्णु मंदिर को कोई हाथ नहीं लगाएगा। तो उसमें वो सुनने के बाद वो जो व्यक्ति था वो डर गया, उसे पीछे हट गया और वो मंदिर आज भी वहाँ पे इस्कॉन का बहुत सुंदर मंदिर है, जहाँ अनेकों और लाखों लोग जन्माष्टमी और अन्य दिनों में आते हैं, दर्शन करते हैं, प्रसाद पाते हैं और रासबिहारी अपनी कृपा सबके ऊपर बनाए रखते हैं। तो यही जो व्यक्ति था जो दुष्ट था, अनेक भक्तों को बाल खींच खींच के मार रहा था, इसका ये प्रभुपाद जी से फिर बात हुआ और उसके दो दिन तीन दिन बाद ही उसको हार्ट अटैक आ गया और मर गया। तो सब भक्त यही बोल रहे थे कि, और प्रभुपाद जी भी बोले कि जब सांप और बिच्छू मरते हैं तो साधु को भी प्रसन्नता होती है, क्योंकि साधु तो किसी का अहित नहीं चाहता, लेकिन वो व्यक्ति जो सदैव दूसरों को कष्ट देता है, तकलीफ देता है, अगर उसे कुछ वो चला भी जाए तो उसे दुख नहीं होता, अच्छा ही लगता है, क्योंकि वो कांटा रहता है, वो सदैव कचरा करने वालों में से रहता है। तो भगवान अपने भक्तों को किया हुआ अन्याय जो है उसका प्रतिशोध नहीं बोल सकते, परंतु उसका दंड, मापदंड तो दे ही देते हैं, उस पे न्याय जरूर करते हैं।
एक भक्त थे, उनका नाम था गोपाल चप्पल। तो बाद में भक्त बने, पहले तो वो एक ब्राह्मण कुल से थे, परंतु श्रीवास ठाकुर जो चैतन्य महाप्रभु के अवतार के समय में प्रकट थे, उनको नारद का भी अवतार माना जाता है महाप्रभु के संकीर्तन लीला में। तो वो जब प्रकट हुए तो वो चैतन्य महाप्रभु के जो पार्षद थे श्रीवास ठाकुर, उनके उनके प्रति द्वेष रखते थे, उनके प्रति वो क्रोध रखते थे। तो उन्होंने एक बार क्या किया, ये दिखाने के लिए कि श्रीवास ठाकुर कीर्तन करते हैं लेकिन ये अच्छे भक्त नहीं हैं, ये ढोंगी हैं, तो इनको एक्सपोज किया जाए। तो उन्होंने खुद ही क्या किया, कुछ मांस का टुकड़ा काट के, कुछ देवी माँ का सिंदूर वहाँ रख के, या काली पूजा का सामान रख के उनके दरवाजे पे रख दिया सुबह सुबह। तो मांस और ये सब देख के और गांव वालों को बोला, देखो देखो देखो, यही श्रीवास जो रात भर कीर्तन करता है और मंत्र गाते रहता है, ये ढोंगी है, ये पाखंडी है, ये मंत्र नहीं गाता है, ये तो यहाँ पे आ, काली पूजा करता है और झूठ मूठ का दिखाता है, बहुत बड़ा भक्त है। ऐसा बोलते ही श्रीवास ठाकुर तो भक्त थे, श्रीवास ठाकुर बोले कि बोले एकदम तुम सही बोल रहे हो, ये तो मैं भी मानता हूँ कि मैं बहुत बड़ा भक्त नहीं हूँ, मैं तो भक्त ही नहीं हूँ, तुमने मुझे पहचान लिया, ये तो मेरा सौभाग्य है। ऐसा बोल के श्रीवास ठाकुर चले गए। परंतु गोपाल चप्पल को कोड़े हो गए, जिसको इंग्लिश में लेप्रसी बोलते हैं, पूरा शरीर में कोड़े कोड़े हो गए और पूरे खून निकलने लगा, पस निकलने लगा, बदबू आने लगा। तो बाद में उसको ध्यान आया कि मैंने बहुत बड़ा अपराध कर दिया है। तो वो चैतन्य महाप्रभु के पास गया, बोले चैतन्य महाप्रभु कृपा करिए, कृपा करिए मेरे ऊपर, मुझे बचा लीजिए। चैतन्य महाप्रभु बोले नहीं, जिस वैष्णव का तुमने अपराध किया है उसी वैष्णव से जब तुम माफी मांगोगे तब तुम्हारा अपराध क्षीण होगा। तो उन्होंने जाके गोपाल चपल श्रीवास ठाकुर के चरणों में गिरे, माफ कर दीजिए। श्रीवास ठाकुर ने उठाया, उनको आलिंगन दिया और तत्पश्चात उनके जितने भी कोड़े थे और वो थे सब निकल गए। तो कोई अगर भगवान के भक्त को तकलीफ देता है तो उसको भगवान नहीं छोड़ते। यहाँ देख लीजिए, स्वयं कृष्ण सारी यादव सेना लेके मार सकते थे, लेकिन नहीं मारा। भगवान ने अर्जुन को ही इस्तेमाल करके दो भाइयों के झगड़े में भगवान खुद नहीं गिरे, लेकिन न्याय कर दिया, धर्म की स्थापना भी कर दी और भक्तों का रक्षण भी कर दिया। तो ये भगवान का जो रोल है महाभारत में बहुत अहम है। और अब भगवान अर्जुन को केवल धर्म की स्थापना के लिए नहीं, तो सदैव के लिए जो गीता का ज्ञान है वो देने में भी अर्जुन का अभी निमित्त होने वाला है, इस्तेमाल होने वाला है। तो इसको हम लोग आगे देखेंगे अगले श्लोकों में। अब अर्जुन की ये एक समस्या तो हो गई कि मैं भोग कैसे करूं जब सब मर जाएंगे। अगले श्लोकों में वो अब वर्णाश्रम की बात करेंगे और वर्णाश्रम की चिंता व्यक्त करेंगे इस युद्ध से, और हम लोग देखेंगे कैसे आगे भगवान उसका निवारण भी करते हैं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।